हेलो दोस्तों मैं सोरों बलिक आप सभी का टोपी की स्टेड में स्वागत करता हूँ दोस्तों यह है रीजिनिंग के 15 वीडियो के क्रैस कोर्स का पार्ट 3 और इससे पहले दो पार्ट अपलोड हो चुके हैं जिनका मैंने एक प्लेलिस्ट बनाके नीचे डिस्क्रिप्टन बोक्स में लिंक दे दिया है तो वहाँ से जाके आप उन सभी को देख सकते हैं आप वीडियो को like भी जरूर करेंगे तो यह पर पहला question है coding decoding से जिसमें पूछा जा रहा है किसी संकेतिख भासे में inform को jmg nsl लिखा जाए तो उसी संकेतिख भासे में player को किस परकार लिखा जाएगा तो बहुत ही आसान सा question है तो यहाँ पर आपका 9 नंबर पर आता है और J आपका 10 वे नंबर पे आता है तो यहां से हमें क्या पता चल रहा है कि I से next जा रहा है J यानि की plus 1 चल रहा है N आपका 14 नंबर पे आता है और M आपका 13 पे आता है यह 14 हो गया यह 13 हो गया इसका मतल़ यहां पर minus 1 चल रहा है तो इस स्रीज को मैं बोल सकता हूँ कि प्लस वन ठीक है और माइनस वन की स्रीज है तो यहाँ पर I में प्लस वन किया J N में से माइनस वन किया तो M F में प्लस वन किया तो G O में से माइनस वन किया तो N R में प्लस वन किया तो S और M में प्लस माइनस 1 किया तो L तो यह वाली स्रीज चल दिया आपकी प्लस 1 माइनस 1 से ठीक है तो उसी तरीके से आप प्लेयर को करेंगे अप प्लेयर में आपको पूरे का पूरा देखने की जरूरत नहीं है आप ओप्शन से करेंगे ओप्शन से कैसे करेंगे भाई P पता है हमें P में plus 1 करना है यानि कि P का next कौन सा होगा Q होगा तो आप यह देखिए कि यहाँ पर 4 option में से क्यों किस में सबसे सुरू में क्यों किस किस में है तो इसमें नहीं है इसमें नहीं है तो 2 option तो खुद ही अट जाएंगे बचे आपके पास A और B यहाँ पर Q इसमें Q इसमें ठीक है L में से आपको minus 1 करना है L आपका 12 नंबर पर आता है minus 1 करेंगे 11 बाग 11 पर आपका क्या आता है तो कि इसमें भी है और इसमें भी है ठीक है फिर next आपका आता है A A में पलस आपको 1 करना है तो B आ जाएगा तो यहाँ पर भी B है यहाँ पर भी B है फिर Y में आपको minus 1 करना है तो Y में से minus 1 करेंगे तो क्या हूज जगा X तो आपका देख़ी यह option नहीं होगा क्योंकि यह तो plus 1 हो रहा है तो यह आपका B option हो जाएगा आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा दीके coding decoding से आपका question 100% बनेगा और यह बहुत तरीकी की coding decoding होती है बस आपको दीरे दीरे सारे type के में question कराते रहोगा आप सारी वीडियोस देखते रही है ठीक है next आपका question है दी गई अकसर सरंखला में लुप्त अकसर युगम ग्याद कीजे यहाँ पर जो series आपकी follow हो रही है c y d f t h i o l j p next आपको बताना है कि next क्या आएगा question number 2 है वीडियो को रोकिए try करिए answer comment box में करिए otherwise मैं तो आपको बता ही रहा हूँ ठीक है चलिए तो यहाँ पर अगर हमें यह पता होगा ना कि alphabet का number क्या है c कौन से number पर आता है y कौन से number पर आता है d कौन से number पर आता है तो इस type के questions करना बहुत ही आसान हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर अगर मैं बात करू c आपका तीसरे number पर आता है C आपका तीसरे पर आता है F आपका कितने पर आता है F आपका 6 नमबर पर आता है I आपका 9 नमबर पर आता है तो आप इससे क्या समझ रहे है यह तीसरे पर था यह छटे पर यह 9 में N की प्लस 3 I में प्लस 3 किया तो हमारा क्या बन जाएगा L बन जाएगा ठीक है क्योंकि L आपका 12B पर आता है फिर next आपको 15 बाद देखना है 12 में L आपका 12 बाद नंबर पर आएगा 12 में plus 3 करेंगे 15 बाद 15B पर क्या आता है O तो यहाँ पर आपका next O आएगा ठीक है तो आप मुझे यह बताएगे कि O कितने option में है इसमें है इसमें है इसमें है तो यह B वाला तो कभी भी जीवन में नहीं हो सकता है तो इसको दो हम अठा देते है next फिर देखते है Y आपका 25 पर आता है next आपका T जो है वो 20 पर आता है इसका मतलब यहाँ पर क्या चल रहा है माइनस 5 चल रहा है अब O आपका कौन से पर आता है O आपका 15 पर है जैसे मैंने अभी आपको बता है तो फिर यह 20 से 15 होगा इसका मतलब माइनस 5 चल रहा है फिर आपका माइनस 5 करेंगे तो आपका यह हो जाएगा J J में से 5 J आपका 10 पर आता है माइनस 5 करेंगे तो 5 5 पर आपका क्या जाएगा E तो यहाँ पर जो दूसरा रहेगा E रहेगा तो यहाँ पर आप समझ गये होंगे यह भी नहीं हो सकता यह भी नहीं हो सकता O और E के 2 option बच गए है तो अब D देख लेते है D आपका 4 पर आता है और H आपका अगर मैं बात करूँ यहाँ पर H इससे तो H आपका 8 पर आता है तो plus 4 चल रहे है ठीक है तो plus 4 इसमें हो जाएगा plus 4 इसमें हो जाएगा next P आपका आता है देखे 16 पर पर इसमें plus 4 करेंगे 20 20 वे नमबर पर आपका T हो जाएगा तो next आपका T होगा तो O, E, T इस दर आइट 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 आइगा तो यह चीज़े मैं आपको समझा रहा हूं थोड़े टाइम लग रहा है अदर्वाइस आप इन questions को जाद से जादा 10 या 15 सेकंडे में कर सकते हैं ठीक है क्योंकि आपको सभी अगर यह alphabets पता होंगे अगर नहीं पता है तो मैं आपको हरी एक वीडियो में एक चीज़ ज्यान दिलाता हूं कि A से M तक M के नीचे N और Z तक इस तरीके से आप लिख लीजे पूरा A, B, C, D और उनके उपर 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह पूरे डाल करके लिख लीजे तो आपके यह इस टाइप के question दे के दोनों के दोनों question इसी तरीके से हो जाते है ठीक है चलिए next question पे चलते है next आपको question number 3 है एक इस type का question भी आपको जरूर आएगा तो जरुदली से करिए बस यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है board mask का rule apply करते है question को solve करना है बस और कुछ भी नहीं है ठीक है यहाँ पे जो दिया गया है यदि plus का अर्थ multiply हो minus का अर्थ divide हो multiply का अर्थ minus हो divide का अर्थ plus हो तो यह सभी change कर सकते है मुझे तो लगता है इसमें कुछ hard है तो जैसे यहाँ पे plus का अर्थ multiply लिखा है तो जहाँ पे plus है वहाँ multiply कर दिजिए divide का अर्थ यहाँ पे multiply लिखा है यहाँ पे multiply कर दिजिए sorry यह आपकी पूरी series बन गई है इसको solve करना है तो इसको solve कैसे करेंगे देखिए यह आपने पूरे sign change कर दिये ठीक है sign change करने के बाद में board mask का rule क्या कहता है सबसे पहले bracket को solve करिए फिर off वाली multiply फिर divide फिर multiply और फिर आपका add फिर subtract ठीक है इस तरीकी से बोलता है तो यहाँ पर आपको क्या करना है सबसे पहले divide करना है तो divide इसको करेंगे 4 से 8 को जाएगा दो बार तो 9 into 8 plus 2 minus 9 हम इसको कर लेंगे दूसरे number पर पिर आता है divide के बाद multiply तो इन दोनों की multiply करेंगे कितना हो जाएगा 9, 82 72 प्लस 2 minus 9 फिर तीसरे number पर आपका क्या आ रहे है मतलब इसके बाद आपका add यानि की plus करेंगे 72 प्लस 2 कितना हो जाएगा 74 minus 9 तो कितना हो जाएगा 65 तो 65 आपका राइटा अंतर हो जाएगा तो यह questions hard नहीं होते है मैं आपको already बता चुका हूँ कि जो reasoning का portion है वो बहुत scoring है reasoning में आप मतलब पूरे में से पूरे marks ला सकते हैं अगर आप थोड़ी सी मैनत कर ले बस ठीक है और आपको scoring subject ही रखना है इसको ज़्यादा मैनत नहीं करना है और marks सारे लेके आने तो जितनी वीडियो अभी मैं upload कर रहा हूँ mixed questions की इनको तो जरूर देखते रही है ठीक है चलिए next question पर चलते है next आपका question number 4 है तो इसको try करिए जिस परकार घर से आजिया से संबंदित है उसी परकार साबून किसे संबंदित है तो जिस परकार हमें घर से आजिया मिलता है उसी परकार साबून से क्या मिलेगा इसनान घर मिलेगा नहीं मिलेगा सुगंद मिलेगी तो मिल सकती है बट एक strong option नहीं है सफाई मिलेगी हाँ बिल्कूल साबून किस के लिए बना जाता है सफाई के लिए सुगंद के लिए सुगंद तो उसमें ओप्षिनल है एड कर दी गई है बट जो साबून है वो सफाई के लिए बना जाता है तो यह आपका ओप्षिन C right answer हो जाएगा ठीख है तो आसे करता हूं कि आपने भी सका right answer C लगाया होगा चलते हैं next question पर next question number 5 आपका इसको भी try गरिए comment box में answer बतिए दी गई सरंखला में गलत संख्या ग्याद कीजिए आपको गलत बताना है कि इसमें से कौन सी संख्या गलत है तो आपको लिखा है 216, 163, 162, 222, 24 अब आपको ये गलत निकालने के लिए आपको इनको difference चेक करना पड़ेगा ठीक है तो difference चेक करिए 72 और 24 में difference कितना है आपका ये difference होगा 48 इन दोनों के बीच में difference कितना है ये भी 48 है ठीक है अगर यहाँ पे देखा जाए 163 और इसके बीच में difference देखा जाए इनके बीच मेंगा difference देखा जाता है जबकि यह 48 difference नहीं है तो इसका मतलब अगर मैं इसको 48 difference करता हूँ तो यह कितना आएगा यहाँ पर यह ज़्यादा है न तो इसको मैं करूँगा यह कम है तो इसको यहाँ पर करूँगा 168 तो यहाँ पर यह 168 हो जाएगा ठीक है तो 48 है और यह भी 48 है तो यहाँ आपर यह वाली संख्या गलती 163 यहाँ पर क्या आना चाहिए 168 आना चाहिए यहाँ कि 163 is the right answer यहाँ कि option b is the right answer तो ऐसे करते हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा next question पे चलते है next आपका question number 6 है नेमलिकित विकल्पों में से उस सब्द का चैन कीजिए जो दिये गए सब्द के अक्सरों के परियोग से नहीं बनाया जा सकता जो नहीं बना जा सकता वो आपको बताना है तो यहाँ पर मैं बात करूँ determination से क्या-क्या नहीं बना जा सकता है तो सबसे पहले हम try कैसे करते है वो मैं आपको option YZ बताऊंगा यहाँ पर आपको check करना है कि यह जो लिखा है यह इस वाले से बन रहा है यह कैसे check करेंगे यहाँ पर आपको check करना है कि D इसमें भी है, इसमें भी है E भी है, T भी है E भी है, N भी है TB है यहाँ पे और IB है, OB है, NB है इसका मतलब यह तो बन गया है आपका ठीक है, फिर next आपका option B को ट्राइ करिये D है, E है S है, ठीक है, देखे S नहीं होता है, determination में S नहीं होता है, तो इसका मतलब आपका option B right answer हो जाएगा, तो बस आपको आगे check करने की ज़रत ही नहीं है, क्योंकि आपको पुछा की कौन सा नहीं बन सकता, तो सिर्फ एक ही option ऐसा होगा जो नहीं बन सकता, तो आपको आगे check करने की ज़रत कोई कुछ नहीं है तो option B is the right answer ठीक है, चलिए, next question पर चलते है next question number 7 है आपका इसमें बोला जा रहा है कि A, D का भाई है, D, B का पिता है तथा B और C बहने है C का A से संबंद बताईए तो इस type के questions को हम थोड़ा सा Vendagram बना के देखेंगे ठीक है, क्योंकि अगर आप इसको direct करते है, बलने relation के 2-3 type के question होते है sorry, 2-3 type के question होते है इस type के question को आप एक छोटा सा Vendagram बना के करिए कभी भी गलत नहीं होगा, ठीक है कैसे करना है, यहाँ पर बोला A, D का भाई है तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा लिख लीजे क्योंकि भाई है, तो A की generation का है तो यहाँ पर A और D को मैंने इस तरीके से लिख लिख लिया तो A, D का भाई है, दोनों आपका boys हो जाएंगे, तो हम यहाँ पर plus कर लेते हैं फिर भी यहाँ पर बोला जा रहा है देखे, D का यहाँ पर gender define नहीं होगा न यहाँ पर बोला गया न कि A, D का भाई है, तो हम लिख सकते हैं कि A का तो पता है हमें, भाई है तो इसका मतलब यह male है आपका और D का नहीं पता भी, फिर next बोला जाए, D, B का पिता है, अब पता चलिए कि D, B आपका एक male person है तो यहाँ पर लिख सकते हैं B का पिता, तो B इससे छोटा हो जाएगा भाई, D, B का पिता है तो तब B और C बहने हैं B और C बहने हैं, इसका मतलब यहाँ पर B और C एक ही generation के हो जाएंगे तो यह भी B और C बहने हो जाएंगी इस तरीके से, ठीक है next बोला जा रहा है, C का A से संबंद क्या है, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ C का D से, सोरी A से C का A से क्या संबंद है तो यह इसका क्या हो जाएगा, यह भी इसका पिता देखें, यहाँ पर समझते हैं, ठीक है यह B का पिता हो गया, B और C पहने पहने है, तो जब B का पिता है, D, तो C का B तो पिता ही होगा ना, और यही कोशन में पूछा गया है, तो D और C का क्या रिलेशन है, तो D C का पिता है, ठीक है, तो आसे करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा तो ये सारे आपका easily कर सकते हैं तो D, C का पिता है सोरी यहाँ पर पूछा C, A से संबंदित है तो C और A का देख लिजे C, A का क्या relation है तो ये बतीजी हो जाएगी इसकी ठीक है क्योंकि ये लड़की है और ये इसका भाई है तो ये इसकी बतीजी हो जाएगी तो option C हो जाएगा आपका यानि की B हो जाएगा सोरी बतीजा सोरी D हो जाएगा यार बतीजी थोड़ा confusing है तो ये हो जाएगा D बतीजी तो right answer D हो जाएगा आशे करता हूँ कि आपको समझ में आगे होगा next question पर चलता है question number 8 है याप और इसमें बोला जा रहा है सभी फल पत्या है कुछ फल अंगूर है तो सभी फल आपने सबसे पहले पत्या बना देने है फल आपने बनाया सभी के सभी फल पत्या बना दिये फिर बोला जाए रहा है कुछ फल अंगूर है तो यहाँ पर फल में आपने हलका सा कट लगाया और कुछ फल अंगूर इस तरीके से आपके बन जाएंगे ठीक है कोई problem नहीं है हाँ तक यह simple सा वे अंडेग्राम था पर थोड़ा सा आपको confusion क्या हो सकता है कि यह आपने सबसे पहले फल पना दिया फिर बोला कि सभी के सभी फल आपके पत्या है फिर बोला कि कुछ फल अंगूर है तो कुछ फल अंगूर कैसे हो सकते हैं देखिए इसी तरीके से तो होंगे तो यह सारे के सारे अंगूर भी पत्यों के अंदर आ जाएंगे ठीक है या फिर हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं बट हमें क्या देखना है अगर पत्यों का रंगूर का complete correlation नहीं हो सकता है ठीक है तेख लेते हैं क्या क्या इसमें दिया गया है तो यहाँ पर दिया गया है निसकर्स में कुछ पत्या अंगूर है कुछ पत्या अंगूर है तो पत्या और अंगूर का relation यहाँ पर कुछ का हो सकता है क्योंकि यह वाली condition तो satisfy है न तो आपका पहले वाला right answer हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है first is the right answer दूसरा है सभी अंगूर फल है तो सभी के सभी अंगूर फल नहीं हो सकते क्योंकि option सोरी कथल में बताया गया कि कुछ पल अंगूर है तो सभी के सभी अंगूर फल कभी नहीं हो सकते तो आपका second वाला wrong हो जाएगा first वाला right हो जाएगा तो यही आपका right answer बन जाएगा ठीक है तो आशे करता हूँ कि आपको सौझ में आया होगा next question पर चलते हैं next आपका question है निमिन में से लूपत संख्या को ग्याद कीजे यानि कि आपको ये वाली संख्या बतानी है ठीक है वई तो एक बड़ ट्राइ करके देखे question number 9 है आशे करता हूँ कि आपने try किया होगा और ये बहुत ही simple सा असान सा question है यहाँ पर क्या देखना है आपको इन सभी को मैं plus करूँ तो कितना हो जगा ये 9 और 21 कितने जगा 30 और ये 10 40 ठीक है यहाँ पर अगर मैं इन सभी को plus करता हूँ तो ये भी आपका कितना हो जगा 40 तो आपका बस एक ही यहाँ पर ध्यान लखना है एकी चीज ध्यान लखनी है कि इन सभी का plus भी 40 होना चाहिए तो अगर मैं इन दोनों को plus करता हूँ तो कितना हो जगा 30 तो यहाँ पर क्या रखो कि यह 40 हो जगा 10 तो यही आपका रहे तांसर हो जगा option C तो इस टाइप के questions बहुत सारे पूच जाते हैं और यह I think question आ चुका है आरपी अप में यह question पहले आया था यह previous year question है तो यहाँ पर देखिये 10 आजएगा तो इस टाइप के questions अगर आपको देखने को मिलते हैं तो आप easily कर लेंगे उनको ठीक है चलिए नेक्स question पर चलते है नेक्स आपको question number 10 है और last question आज की वीडियो पर है इसमें बोले जारा है pencil, rubber और stationary के संबंद को किस आरेखा द्वारा परदसित किया जा सकता है तो यहाँ पे देखिये pencil और rubber कहां से मिलती है stationary की दुकान से stationary से मिलती है तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि एक ऐसा वेंड डाग्राम देखना है क्योंकि pencil, rubber अलग-अलग चीज है ठीक है है तो दोनों अलग-अलग चीज पर मिलती कहां से stationary से तो rubber और pencil और कहां से मिले कि stationary से तो दोनों की दोनों आपका इस तरीके से वेंडेग्राम राइट हो जाएगा तो इस question का राइट आंसा क्या रहेगा option C तो ऐसे करता हूँ कि आपको ये वीडियो पूरी पसंद आई होगी और आपने इस वीडियो को like share तो कर दिया होगा अगर अभी तक आपने like share नहीं किया है तो like share कर दीजेगा पीडियाप आप download कर सकते है topic study के टेलिग्राम चेनल से जिसका link नीचे description box मिल जाएगा वहाँ पे आप click करके join करके आप तो यहाँ पीडियाप download कर सकते हैं तो मिलते हैं फी नेक्स वीडियो ये तब तक के लिए take care वीडियो को देखने बहुत बहुत धिनेवाद आपका दिन सुबो